हारी कस कस ता नेमत मारे हर मैं बाप तू बेटी मेरी गउशाला ते पहर लिकड मने सकल बुरी लग तेरी हो सकल बुरी लग तेरी कस कस ता नेमत मारे मैं बाप तू बेटी मेरी गउशाला ते पहर लिकड मने सकल बुरी लग तेरी हो सकल बुरी लग तेरी कहिए पिताजी आज इस समय के सामने मेरी सकल भी बुरी हो चुकी है आज तुझे तेरा पिताजी अच्छा नहीं लगता लाड़ो वो भी दिन थे जब तु मेरी गोदी में खेलिया करती उस टाइम में तुझे बहुत अच्छा लगता था जब मैंने तेरी शादी करी इतना धनमाल दिया जब भी मैं तुझे अच्छा लगता था लेकिन आज मेरा बाबाजी का रूप है बावली कोड़ा हाथ में मत उठा इस तरह की शाई तेरे लग जागी के तु जिंद की बर्धोईगी पर छुपेगी नहीं मेरी दिखे हाथ में कोड़ा मत ठावेरी हाथ में कोड़ा मत ठावेरी ना मिटे लाडली स्याही एर सिरसागड में आके तन ने दुनिया खूब हसाई पिता जी दुनिया खूब हसाई दिखे मुझे बुलावन मन सामलने खेचा था एक नाई सिरसागड आने के पहले तन मोद ना आई हो तन मोद ना आई दिखे तने दुखाई रिया आज आत्मा तने दुखाई आज आत्मा नजर राम ने फेरी इज़त माटी में मिलवादी कर पहेरा फेरी हो कर ग्या डूमा धेरी माटी मुटरी में मिलवादी राम तन मिलवादी पने दुखाई खे थाएँ पिताजी कम से कम अगर आप नहीं आते तो ये दुनिया वाले यही कहते कि हरनन्दी का कोई भाती नहीं आया लेकिन पिताजी आज तो मेरी सास और ननत मुझे ताने मार रही है कि तेरा पाप आया है भिकारी के रूप में जिसके पास देने के लिए कुछ भी नहीं है हरनन्दी ये दुनिया वाले पता नहीं क्या क्या कहते है लेकिन तू तो मेरी अपनी बेटी है तू तो मेरा खून है तुझे तो मैने पाल्या बोशा है लाड़ो तू ही मेरे उपर हाथ उठा रही है तो ये संसार वाले तो सब खुछ कहेंगे इनको मैं किस तरे से रोग सकता हूँ नहीं पिता जी क्योंकि बनी के चहरे पर लाखो निशार होते है और जब बनी बन के बिगड़ जाती है तो दुश्मन हजार होते है समय खिलाए खेल मनुसर होता है और इस नज से बड़ा बलवान समय होता है बावडी ये समय समय की बात हैं तू अपना हाथ रोक ले और मेरी बात सुन ले अरी टोटे में दुखिया ने अज घर ते ठुकरावे मत ना मेरे वापिस चाल्या चाभिक मंगे जाद दिखावे मत ना हो जाद दिखावे मत ना अरी हाथ में कोडा ठाके री बेटी पाप चढ़ावे मत ना चिकनी चुपड़ी बात करें मेरा जिगर दुखावे मत ना हारी मत ना मार भगावे तड़की मत ना मार भगावे में तड़की चाल्या जाओं सवेरी नहीं गया ते जाने लिए तेरा मोथ सीस पे भेरी हो मोथ सीस पे भेरी जा बेगावे एता हुड़ी हरनंदी इस तरह के संसकार तो मैंने तुझे नहीं दिये थे ये परंपिता परमात्मा की किरपा होती है कब इनसान की समय बन जाए कब बिगड़ जाए लेकिन उसे अपने संसकार नहीं भूलने चाहिए लाडो तु तो सारे संसकार भूल की जिस तरह से मैंने तुझे पालया था जिस तरह के संसकार तुझे दिये थे तु सारों को भूल चुकी है तु धन के महों में अंधी हो चुकी है आज मैं गरीब हूँ तू एक धनवान सेट की पुत्र वधू है आज तरी बेटी की साधी है और तू सारे बस पैसे के चक्कर में पढ़ रही है तुझे अपने पिता जी का कोई ख्याल नहीं लेकिन पिता जी ये तो मैं भी जानती हूँ कि आज आपके पास में मेरे भात में देने के लिए कुछ भी नहीं है लेकिन अगर मेरा कोई भाई होता तो मुझे इस तरह के ताने नहीं सुनने पढ़ते पिता जी क्योंकि चांदनी रात में बरसात पुरी लगती है जब घर मे हो लहाश तो बारात बुरी लगती है और जूटे अपसानों से दिल नहीं बढ़ता पिता जी जब इस दिल में हो दर्द तो हर बात बुरी लगती है अज ऐसा ही दर्द मेरे दिल में है मुझे तुमारे भात की कोई जरूत नहीं है मैं फिर भी तुम से हाथ जोड़के यह प्राथना करती हो कि यहां से वापस चड़े गई है अच्छा शुन मेरी बाब मन ने पाली पोशी कोद खिलाई तू फरज भूलगी सारा बेटी खातर मेरी बता तू कुण सा फरज निवार्या हो अरी बोल का सूत्य मत मारे मैं सूटो टे का मार्या बाबा जी बन कैया अग्याना रूप मने तेरा वार्या हो अरी आओं लोटके नहीं दुबारा आओं लोटके नहीं दुबारा मैं जाओं सुत्रा अंधेरी कसर ना छोड़ी सत्या ना सी कर गया हे रा फेरी हो कर जाए रा फेरी कर जाए बाबाब दुबाब दुबाब लोड़ी सत्या ना सी दूबाब कर जाए रा पेरी कर जाए रा बाबब हरलंदी माता पिता तो भगवान के बरबर होते हैं जो इस संसार में लाते हैं हमें और पाल पोस्कर के संसार में जीने का हक देते हैं तूने तो सारी करी कराई खोदी लाडो तूने तो माता पिता का भी फर्ज भुला दिया कि वो भी कोई भगवान का रूप होते हैं लेकिन पिता जी ये तो हर माता पिता का फर्ज होता है कि अपने बच्चों को पाल पोस्ट करके बड़ा करें उनका लालन पालन करें ये आपने कोई नई बात नहीं कि ये तो बाप का फर्ज होता है, मा का फर्ज होता है, लेकिन बेटरा बेटी का कोई फर्ज नहीं होता, कि जब मा बाप बुढ़ा हो जाए, तो तेरी तरह कोड़े उठा लेने चाहिए हो पिता जी मैं हर बात को मानती हो मैं भी जानती हो कि आज आपके पास में मेरे भात में देने के लिए कुछ भी नहीं है लेकिन पिता जी मेरी सास और ननत को कौन समझाए कि आपने उस मुरली वाले के उपर सब कुछ नियोचावर कर दिया मेरे हाथ में कोई बात नहीं है पिता जी हरनन्दी जिस मुरली वाले के उपर मैंने सब कुछ नियोच्छावर किया है वो ही मेरी लाज रखेगा और मेरी बात सुन ले लाज ली दिखे मात पिता भगवान पर ओपर भूब निभाए तुष्ट तने अज लाड और प्यार जगत के दिखे को सिंदर कोई कोई ओड़े दुख बोज और भार जगत के कांटली और शिपाल प्यार में योदिन चार जगत के हो दिखे होते हैं संसकार जगत के होते हैं संसकार जगत के पढ़ली कथा भत तेरी भूल चूकना इश्वर के घरे हो जाती दिन देरी हो हो जाती दिन देरी एपस घस्तान ने मत मारे मैं पाप तु बेटी मेरी कउशाला ते महर लिखर मने शकल पुली लगे तेरी हो शकल पुली लगे तेरी कर देरी हो जाती हो जाती हो जाती है